पंचकुला में दो दिन पहले तक कुल 5 करोना संकर मित थे लेकिन गुर्वार को चानक इनकी संक्या बढ़कर चोधा हो गई एकडम संक्या बढ़ने का कारण है कि एक ही परिवार में कुल 9 लोग करोना संकर मित पाए गई है पंचकुला के इस सेक्टर 15 के एक ही परिवार के नो लोग करोना से संकर्मित पाए गए PGI से रिपोर्ट आने के बाद इस बात की पूस्टी हो गई है कि संकर्मित पाए गई महला के साथ-साथ परिवार के आठ अन्य सदस्य करोना पॉजटीव है वीरवार सुबार जब महला के परिवार के ने सदस्य की रिपोर्ट आई तो इस बात की पूस्टी हुई अब प्रबल संभावना है कि इस परिवार के संपर्क में कई अनने लोग भी आये हूंगे जिनके कोरोना पॉज़टीव होने की पूरी संभावना है पंस्कुला के उपषिकत मुकेश आहुज़ा ने संकरमित के नाम का खुलासा किया है और कहा कि इनके नाम सारजनी करने अविश्यक है क्योगी इन के संपरक में जितने भी लोग आए हो उन्हें जन्कारी दी जा सके यह परिवार से पेड़ित है ताकि वह लोग भी सामने आकर अपना टेस्ट करवा सके अब पंचकुला में तीन दीन में करोना के कुल नव नए पॉजिटिव केस आ चुके हैं अब पंचकुला में करोना के कुल पेड़ित 14 हो गए हालाकि दो मरीज ठीक भी हो चुके हैं मंगलवार को सेक् पंची सोनिया की बेहन अंजु गुपता शीखा गुपता वंशी का महाजन रेखा महाजन आशिश महाजन एवंबनीश महाजन भी करोना पॉजिटिव हो गए हैं सीविल सर्जिन डॉक्टर जस जीत कोड ने बताया कि अब परिवार के दूसरे सदर्स्टे को भी खत्रा ब दूसरे साथ सदर्स्टे की रिपॉर्ट भी पॉजिटिव आ गई है पंच कुला से राजिन्द सिंग जादोन की रिपोर्ट